वेल्कम बेक टू रसीला की रसोय, रसीला की रसोय मैं आपका हार दिक्ष्वागत करती हूँ, आज मैं आपके लिए लाए हूँ, चावल के आटे से बना हेल्दी और टेस्टी नास्ता चावल के आटे से एकदम टेस्टी नास्ता बनाने के लिए मैंने लिए है स्वीट कोन, एक बावल जित का दाना निकल के रख दिया है और मैंने सिम्ला मिच को काट के लिया है, गाजर को मैंने छेन लिया है, ओनियन को छोटे-छोटे पिस में मैंने काट लिया है, टमाटर को भी मैंने काट लिया है, और केबिस को मैंने छेन लिया है, और कोरियंडर लिवस लिया है, एक बावल जितना अब हम मकाई के दानों को दर दरा क्रस्ट कर लेंगे एक परात लेंगे उसमें डालेंगे हम क्रस्ट किया हुआ मकाई का दाना उसको हम ने थोड़ा सा दर दरा क्रस्ट कर लिया था अब इसमें डालेंगे कट किया हुआ हम टमाटर कि अब इसमें डालेंगे कट की हुई ओनियन का आप डालेंगे कदूकस किया हुआ गाजर iamleader हम डालेंगे केविज छोटे-छोटे पिसमें काट कि दी रखा था अब डालेंगे हम सिंबला मेच उसको वेहां भी मैंने छोटे छोटे पीस में कात लिया था मुप अब हम डालेंगे झार काटीनुल लिपिये यहाल लिफई हो आप चाहे तो आप तो आप आपे हैं राइस फ्लोर में डेट कप चितना डाल रहे हूं अब डालेंगे सुजी सुजी में ने वन थड कप चितना डाल रहे हूं अब डालेंगे हम दहीं दहीं में एक बाउल लईया है सिली फ्लैक्स एकच चितना अब डालेंगे हरीमेच कट किया हूँ इसमें डालेंगे अधरक कदुकस किया हूँ एक इंच और इसमें डालेंगे और गिनो एक चमच Cham अब हम इसमें डालेंगे एक चमत तील। अब हम इसमें डालेंगे काला मरी पाउडर आधा चमत। अब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला एक चमच। अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा थोड़ा सा। अब हम इसमें मिलाएंगे एक चम्मच इतना साबुचीरा, अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा थोड़ा सा, अब हम इसे हाथों की मतच्छे एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हमें आटा को अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि वेजी टेबल में थोड़ा थोड़ा पानी रेता है, तो आटा सोख लेता है, तो हमें इस तरह से सारे आटा को अच्छे से इसमें मिक्स करना है, अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे क्योंकि इसमें एक साथ में पानी नहीं डालना है हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके ही इसको मिक्स करना है इसमें बहुत सारे वेजिटेबल रहता है तो इस तरह का नास्ता बना के आप सुबई में या तो कभी साम को अलकी फुलकी भुक लगी है तो आप इसे बना सकते हो इसे एक बार बार खाने का मन करेगा इसा टेस्टी और एकना मज़ेदा नास्ता बनता है तो आप घर में एक बार जरूर ट्राइ कीजिया और मुझे कमें सेक्षन में जरूर बताईए तो दोस्तों मैंने इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालते गई हूँ तो इस तरह से मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालते गई हूँ और एक दम मसल के इस तरह का मेने थिक बेटर बना लिया है अब इसे हाथों की मदच्छे हलका हलका दबा के इसको हम 10 से 15 मिनित तक इसे ही छोड़ देंगे इसे ही छोड़ने से सूजी पानी सोख लेगी ताकि एक दम अच्छा बेटर बन जाए अब 15 मिनिट हो चुके है तो इस तरह का टेक्चर बन गया है तो अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसल लेंगे और अब इसे का अच्छे से एक गोला बनाएंगे इस तरह से थोड़ा बड़ा बड़ा बनाएंगे अब गेस के उपर एक पेन रखेंगे, आप उसके बदले में तवा भी ले सकते हो अब उसमें डालेंगे ओल, ओल दो चम्मचित नाम डालेंगे और गेस को चालो करेंगे एक लुवा बनाएंगे उसको हाथों की मदद चे इस तरह से हम हलका अलका प्रेस करते हुए फेला देंगे एक लुवा बनाएंगे और उसको पेन के अंदर रखे देंगे और हलका अलका हाथों की मदद से प्रेस करते हुए हम इसको इस तरह का बना लेंगे अब इसको हम इस तरह से चमस की मदद से हलका हलका लाते हुए सेखेंगे और हलका ब्राउन होने के बाद चमस की मदद से आराम से हम पलट लेंगे ताकि तुटना जाए एकदम हलका ब्राउन हो चुका है और कितना अच्छा से सेख चुका है तो हम इसी तरह से दोनों साइट से के हम इस नास्ता को हम सो सिया चटनी के साथ सो कर सकते हैं बहुत ही तेस्टी और बहुत ही मज़ेदार ये नास्ता बनके रिड़ी होता है तो आप भी बनाए इस तरह का नास्ता बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग नास्ता बनके रिडी होता है तो इसे आप बनाके जरूर ट्राय कीजिए और मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप ज्यादा से ज्यादा शेर कीजिए मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन जरूर दबाएए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास चलचे जलद पहुँचे जय हीन जय भारत तन्यवाद थेंक्स फोर वोचें